बच्चों, हम बालों की केयर के लिए तरह तरह के प्रोडक्ट, तरह तरह के ऑयल हम यूज़ करते हैं, लेकिन आज इस फ्री की चीज़ से आपको इतने लाभ मिलने वाले हैं जिस जो आपको लाभ देते हैं, जैसे कि अंडे, दूध, गाजर और केला और संतरा। मतलब जो खाने की चीज़ों से हमें सारी प्रॉपर्टीज़ मिलती हैं ना, उससे कई गुना प्रॉपर्टी हमें फ्री की चीज़ से मिलने वाली है। और बच्चा लोग कैसे हो? चलो चलते हैं कुछ नया सा करने।
ये है सहजन के पेड़ के पत्ते, जिसमें फलियां भी लटकती हैं, जिसकी हम सब्जी बनाते हैं, और जिसमें फूल भी होते हैं जो कि झड़ जाते हैं। बहुत ही हेल्दी होते हैं, बहुत ही टेस्टी उसकी सब्जी बनती है।
तो सबसे पहले इन पत्तों को हमने ले लिया है और इसे अच्छे से साफ पानी से वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद इसे साफ कपड़े से हमें पोंछना भी है, क्योंकि कई पक्षी बैठते हैं इनके ऊपर, धूल मिट्टी होती है, तो इन पत्तों की सफाई हमें बहुत ज़रूरी करनी है। जब आप साफ कर लेंगे, अब आप एक दिन के लिए फैन के नीचे रख दीजिए, कहीं धूप में रखने की ज़रूरत नहीं है। धूप में रखेंगे तो इसका कलर निकल जाएगा। तो अब हम इसे ड्राई कर लेते हैं।
लीजिए, नेक्स्ट डे मैं इसको निकाल कर आई हूँ। ये टॉवल में ही बहुत बढ़िया सूख गए हैं। अब मैं इसको पूरे इसके डंठल जो हैं मोटे-मोटे उन्हें हटा देती हूँ। बस छोटे-छोटे जो अगर धागे रह गए हैं तो उन्हें हम इसी में छोड़ सकते हैं। इसका पाउडर आपको मार्केट में मिल जाएगा, ऑनलाइन भी मिल जाएगा, लेकिन आप घर में फ्री में बड़ी आसानी से बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक सूखा साफ जार ले लिया है मिक्सी का, जिसमें मैं इस पत्तों को, सारे पत्तों को पीस लेती हूँ। यहाँ मैंने इन पत्तों को पीस लिया है। पीसने के बाद आप चाहें तो ऐसा ले सकते हैं या फिर आप इसे छान कर ले सकते हैं। एक साफ जार में आप भरकर इन्हें रख लीजिए। बस नॉर्मल पानी से सुबह उठते ही आप ले सकते हैं या फिर रात को सोते समय भी आप ले सकते हैं। एक चम्मच, जो छोटा सा एक चम्मच मैंने दिखाया है, वो हमारे लिए दिन भर के लिए बहुत बेस्ट है। हमारा गट साफ होगा, हमारी स्किन में बहुत ही बढ़िया चमक आएगी, हमारे बालों को यही मजबूत बनाएगा। थोड़ा सा कसेला जरूर होता है, लेकिन आप जरूर लीजिए। या फिर मैं कभी-कभी क्या करती हूँ, जैसे मैं कोई सब्जियों का जूस पी रही होती हूँ, उसमें मैं इसको पत्तियों को, ताजी पत्तियों को मिक्स कर देती हूँ, जिससे वो जूस में मिक्स हो जाता है, पता ही नहीं चलता है।
और हाँ बच्चों, कई टाइप की आपने ग्रीन टी भी पी होगी, आज मोरिंगा के पत्तों की टी बनाने चलते हैं।
यहाँ मैंने गैस पर एक बर्तन में एक कप पानी डाल दिया है, उसे उबालने के लिए रख दिया है। इसमें कुछ नहीं डाला है, बस ये मोरिंगा के पत्ते, जो सहजन के पत्ते हैं ताजे, वॉश किए हुए हैं, साफ किए हुए हैं, वो मैं इसमें डाल देती हूँ। ये अच्छे से दो तीन मिनट उबल गया है। मैं अब इसे गैस बंद करके एक कप में छान लेती हूँ। ये देखिए, ये कप में मैंने छान लिया है। आप चाहें तो आप सिंपल सा बस ऐसे ही सिप सिप करके पीजिए, आफ्टर लंच या आफ्टर डिनर, ये आपकी चॉइस है, या आफ्टर ब्रेकफास्ट भी ले सकते हैं। लेकिन अगर आपको मन करे तो थोड़ी सी शहद और नींबू का रस डाल सकते हैं। जैसे ही आप शहद और नींबू का रस डालेंगे, इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा, ग्रीन से थोड़ा येलोइश में हो जाएगा।
अगर हम आधा चम्मच रोज इस पाउडर को कंज्यूम करेंगे, सुबह अर्ली मॉर्निंग या सोने से पहले, और हम इस ग्रीन टी का यूज़ करेंगे तो ये अंदर से तो हमें बॉडी को फिट रखेगा ही, हमारे बालों की चमक को, हमारे बालों की ग्रोथ को लाएगा ही, लेकिन बाहर से भी लाएगा जब हम इसके लिए तेल भी बना डालेंगे।
तो ऑयल के लिए हमें कोई तामझाम नहीं करना है, हमें कोई इसे पकाना नहीं है। आप क्या कीजिए, बस इस पत्तों को अलग कर दीजिए। अब आप ऑयल कौन सा यूज़ करेंगे, जैसे कि मैंने एक साफ जार लिया है, उसमें कोकोनट ऑयल डाल रही हूँ। आप चाहें तो आप इसमें आलमंड ऑयल भी डाल सकते हैं, जो आपको सूट करे। और तो और जो आपने पहले मेरे बनाया हुआ कोई तेल रखा है, ऑलरेडी आप उसको यूज़ कर रहे हो, उसको और पावरफुल और इन्फ्यूज़ कर लो इन पत्तियों के साथ, तो उस तेल को भी आप यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास एक ही ऑयल है तो आप एक भी ऑयल डाल सकते हो, इसको थोड़ा बढ़ा सकते हो, पर मैंने इसमें एक टेबलस्पून डाल दिया बादाम रोगन, एक टेबलस्पून मैंने डाल दिया अरंडी का तेल, कास्टर ऑयल जिसको बोलते हैं। तो ये दोनों तीनों ऑयल मैंने मिक्स कर दिए, तीनों ही हमारे बालों के लिए बहुत बेस्ट होते हैं। बस अभी हमें बिल्कुल नहीं पकाना है। अब हमें क्या करना है वो मैं आपको दिखाती हूँ। इसमें मैंने कुछ पत्तियाँ डाल दी हैं, करीब तीन चार टेबल स्पून के आसपास हरी पत्तियाँ जो ताज़ी हैं, सूखी हुई हैं, पानी के साथ नहीं है। इसमें मैंने एक छोटा सा चम्मच डाल दिया है अनियन सीड्स। अनियन सीड्स डालने से बस इसमें बहुत ही बढ़िया पावरफुल ये तेल बनकर तैयार हो जाएगा। आपको करना क्या है, धूप में दो से तीन दिन आप रख दीजिए। जैसे चार चार घंटे भी अगर आपने धूप में रख दिया, जैसे घर की बालकनी में धूप आती है, चार घंटे रख दिया बस काफ़ी है, ये इन्फ्यूज़ होता रहेगा। फिर आप उठा के रख दीजिए बॉटल को वापस, फिर दूसरे दिन, फिर तीसरे दिन, तीन दिन रखने के बाद मैं दिखाऊंगी ये ऑयल आपका कैसा बन जाता है। ये अपने आप ही एक बढ़िया कलरफुल ऑयल बन जाता है। नारियल का तेल तो बिल्कुल सफ़ेद था, इसमें बाकी के भी ऑयल डाले हैं और ये पत्तियां भी इन्फ्यूज हो गई हैं इसमें। क्या हफ्ते में दो से तीन बार आप इस ऑयल को लगाएंगे। अब ऑयल कैसे लगाना है, अब आपको लगेगा ये कौन सी नई बात है, कैसे लगाना है, तो उसके लिए आपको करना क्या है, हल्का मसाज करना है। हल्का मसाज कब करना है, जैसे रात को आप सोने जा रहे हो तो बालों में अच्छे से कंघा कर लीजिए। कंघा करने से क्या होगा, बालों का जो स्कैल्प है उस पर ना ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा, जैसे एक सुइयां सी चुभती है ना, बस वैसे ही। तो आप उसमें कंघा करने के बाद धीरे धीरे ऑयल लगाइए, हल्की उंगलियों से मालिश कर लीजिए। उसके बाद आप सो जाइए। सुबह आप जब हेयर वॉश करोगे तो देखेंगे तीन से चार बार, छः बार, आठ बार आपको इतना मज़ा आएगा, मतलब लगेगा कि इसको लगाए बिना हम हेयर वॉश करेंगे ही नहीं, क्योंकि बहुत बढ़िया बालों में चमक आएगी, बालों की ग्रोथ बढ़ेगी, बाल मजबूत होंगे, बालों का झड़ना आधा हो जाएगा, बहुत रिजल्ट इसका अच्छा मिलेगा। बहुत ज़्यादा इफेक्टिव ऑयल है, इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। एक बार आप ट्राई करेंगे, बनाएंगे, आपको लगेगा कि इसे बनाना तो बनता है।